यूरोपीय संघ के इतिहास, उदय, उद्देश्य और संरचना, इसको समझने के बाद अब हम अगले बिंदु पर आते हैं और वह है यूरोपीय संघ का संविधान। एक ऐसा संघ जिसमें यूरोप के सभी देश लगभग शामिल हों, सदस्य हों। सभी देशों की अपनी अपनी परंपराएँ, अपना अपना संविधान, अपनी अपनी शासन व्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था आदि है। सब देशों की सरकारों को अपने देश का हित साधना है और ये भी सुनिश्चित करना है कि यूरोपीय संघ के जो उद्देश्य हैं उसको पूरा करने में वे सक्रिय योगदान दें। ऐसी स्थिति में जरूरी था कि इस संस्था का एक अपना संवैधानिक ढांचा भी हो, एक संवैधानिक संरचना हो, एक कानून हो। आखिर वो क्या है? बहुत संक्षिप्त में इसके बारे में हम थोड़ा जानें कि यूरोपीय संघ का संविधान कैसा है। 2005 में 25 देश इस संघ के प्रस्तावित संविधान का अनुमोदन करते हैं। यानी पूर्व में समिति बनाई गई जिसने संविधान के विभिन्न बिंदुओं पर, विभिन्न पहलुओं पर विचार विमर्श करके एक ड्राफ्ट बनाया, एक प्रस्ताव बनाया और 28 में से 25 देश उसका अनुमोदन करते हैं। बल्कि उस समय कहना चाहिए कि 25 देश ही सदस्य थे, क्योंकि क्रोएशिया आदि तो 2005 के बाद सदस्य बने। अक्टूबर 2005 को इस पर हस्ताक्षर होता है इस संविधान में और इस प्रकार राज्याध्यक्षों के द्वारा इसे पूर्ण रूपेण अनुमोदित कर दिया जाता है और यूरोपीय संघ का एक संविधान। इस संविधान के तहत आपको ये बड़ा आश्चर्य होगा कि सभी देश इस बात पे सहमत हो गए, सदस्य देश, कि संघ का एक अपना झंडा होगा, अपना गान होगा, अपनी स्थापना दिवस फाउंडेशन डे होगा। और मुद्रा की बात तो मैंने पहले ही कह दी है कि किस प्रकार यूरो नाम की मुद्रा का प्रचलन प्रारंभ हुआ। बाद में 25 के बाद तीन देश और बनते हैं इसके दस सदस्य, वे बल्गारिया, रोमानिया और क्रोएशिया थे। सदस्य बनने के बाद इन्होंने भी इस संविधान को स्वीकारा, तभी इन्हें सदस्यता मिली। रही इनके झंडे की बात, तो इनका झंडा उसमें सोने के रंग के सितारों का घेरा है, जैसा आप चित्र में देख रहे हैं। सितारों का घेरा, ये जो घेरा है ये यूनिटी का परिचायक है, एकता का परिचायक है, सहयोग मेल मिलाप का परिचायक है। और आखिर इसमें आप गिनती करेंगे तो 12 तारे हैं। आखिर ये 12 से इसका क्या तात्पर्य है? 12 सितारे, क्योंकि 12 की संख्या को पारंपरिक दृष्टि से, पारंपरिक नज़रिए से यूरोप में पूर्णता का, समग्रता का और एकता का प्रतीक मानते हैं। 12 बड़ा ऑस्पिशियस अंक इनके लिए माना जाता है। इसलिए 12 को लेते हुए उन्होंने यूरो 12 जो करेंसी निकाली थी, जो चलती है, उसका नाम भी यूरो 12 था। झंडे में भी 12 तारे। जैसे यूरोपियन यूनियन के झंडे में 12 सितारे हैं, ऐसे ही किसी देश के झंडे में भी कुछ संख्या है, निश्चित संख्या, और उसमें सितारे हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका, उसका झंडा यदि आप देखें तो उस झंडे में स्ट्राइप्स दिखेंगे और स्टार्स दिखेंगे। स्ट्राइप्स लाल और सफ़ेद दो रंगों में है और ये दोनों को यदि जोड़ें तो तेरह अंक, तेरह स्ट्राइप्स हैं। तेरह स्ट्राइप्स इशारा करते हैं उन तेरह संस्थापक राष्ट्रों की जिससे मिलकर संयुक्त राज्य अमेरिका का निर्माण हुआ। संयुक्त राज्य अमेरिका नाम के देश का उदय हुआ। संस्थापक राष्ट्र जो वर्तमान में हम एक तरीके से उन्हें राज्य कह सकते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका के, तो वो तेरह थे, इसलिए तेरह स्ट्राइप्स हैं। और यदि तारों को आप गिने, सितारे, जैसे यहाँ पे बारह हैं यूरोपियन यूनियन के, वहाँ पर इक्यावन है। इक्यावन तारे, इक्यावन सितारे बताते हैं वर्तमान के राज्यों की संख्या जो इक्यावन है, इसलिए उसमें इक्यावन सितारे। ये तो हुई झंडे की बात, फ्लैग्स की। रहा गान और मुद्रा। मुद्रा को तो आप पूर्व में देख ही चुके हैं, यूरो मुद्रा की इमेज। गान की भी दो पंक्तियां थोड़ा सुन लें ताकि आपके कानों में जब भी ये गान की वो पंक्ति सुनाई दे, दो पंक्तियां, तो आपको महसूस हो कि ये परिचित, पहचानी हुई धुन है और समझ जाएं कि ये यूरोपियन यूनियन का अपना राष्ट्र धुन है, अपना स्वयं का धुन है।
संक्षिप्त में यूरोपियन यूनियन एक बहुत शक्तिशाली, बहुत महत्वपूर्ण संस्था के रूप में उभर के आई है। विश्व बाजार में यदि पूंजी की बात करें तो सोवियत संघ के बाद यूरोपियन यूनियन में शामिल देशों की जो सम्मिलित पूंजी है बहुत बड़ी है और निश्चित रूप से अमेरिका को टक्कर देने की काबिलियत रखती है। यूरोपीय संघ अंतर्राष्ट्रीय बाजार में, पूंजी बाजार में एक बहुत ताकतवर आर्थिक शक्ति के रूप में उभरा है। सोवियत संघ के विघटन के बाद जो घटनाक्रम हुआ उसकी परिणति जो होती है वो इस रूप में कि अमेरिका का अब एकमात्र प्रतिद्वंद्वी नए रूप में यूरोपीय संघ के सामने आता है, सबसे बड़ी चुनौती के रूप में सामने आता है। और ये दिख भी रहा है कि आने वाले वर्षों में यूरोपीय संघ अमेरिका के लिए सबसे बड़ी चुनौती बनेगा, क्योंकि सैनिक क्षमता को छोड़कर बाकी सभी नज़र से, बाकी सभी नज़रिए से, दृष्टिकोण से अमेरिका को किनारे करने की ताकत यूरोपीय संघ में है। रही बात यूरोपीय संघ की कुछ खामियों की, ऐसा नहीं है कि यूरोपीय संघ में सब कुछ अच्छा है। ऐसी जो संस्थाएँ हैं जो विभिन्न विचारधाराएँ, विभिन्न राजनीतिक दलों, विभिन्न देशों, विभिन्न सरकारों के जरिए बनी हैं, उसमें विवाद और विरोध होना स्वाभाविक ही है, मतभेद होना स्वाभाविक ही है। यहाँ भी कुछ ऐसी समस्याएँ हैं, हम दो चार समस्याओं की ओर थोड़ा नज़र डालें ताकि ये समझें कि किस तरह के मतभेदों के दौर से यूरोपीय संघ दिनों दिन अपने को मजबूत करते जा रहा है। पहला, विदेश और रक्षा नीतियां, जैसा मैंने प्रारंभ में कहा उद्देश्य को लेकर कि इस मामले में एक समानता का नज़रिया अपनाने का प्रयास है। दुर्भाग्य से कई बार विदेशी मामलों को लेकर और रक्षा नीतियों को लेकर कई यूरोपीय संघ के देश एक दूसरे से टकराने लगते हैं, एक दूसरे के खिलाफ हो जाते हैं। एक उदाहरण लें, पाकिस्तान, जिसका भारत से सतत रूप से झगड़ा रहा है। पाकिस्तान के साथ संबंधों को लेकर यूरोपीय संघ के सदस्य देशों के बीच में मतभेद है। कुछ देश जहाँ पाकिस्तान को एक अच्छा मित्र राष्ट्र मानते हैं अपने लिए और पाकिस्तान को आतंकवादी करार देने से कोसों दूर रहते हैं, वहीं यूरोपीय संघ के देशों का एक तबका भारत के पक्ष में खड़ा होता है। सो स्वाभाविक है ऐसी स्थिति में मतभेद उपजेंगे और समस्याएँ बनेंगी। दूसरा कारण या दूसरा मुद्दा जिस पर विरोध है, वह है यूरो करेंसी को लागू करने को लेकर। इसके बहुत से कारण हैं। मैंने तीन देशों के नाम आपको पूर्व में बताए थे, एक था इंग्लैंड, दूसरा स्वीडन और इसके अलावा तीन देश आपको मिलेंगे जो करेंसी को स्वीकार नहीं कर रहे हैं। मुद्रा के मामले में मतभेद बना हुआ है। तीसरा मुद्दा मतभेद का है इराक पर अमेरिकी हमला, जिसका अन्य अध्यायों में कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं दोनों में जिक्र किया जा चुका है बारंबार। जब अमेरिका हमला करता है तो हमले का एक ओर ब्रिटेन समर्थन करता है, वहीं दूसरी ओर जर्मनी और फ्रांस इसके सख्त खिलाफ रहते हैं, अपनी आवाज़ उठाते हैं और ये तीनों देश यूरोपीय संघ के सदस्य हैं। तो यूरोपीय संसद में इसको लेकर काफ़ी विवाद हुआ, काफ़ी बहस हुई और कई बार तो ये जो यूरोपियन यूनियन है उसके अस्तित्व पर भी थोड़ा खतरा मंडराने लगा था, लेकिन वो दौर निकल गया। तो ऐसे किसी मामलों को लेकर भी मतभेद कई बार सामने आए हैं। और चौथा है, जैसा मैंने बताया, करेंसी को लेकर स्वीडन और ब्रिटेन और एक तीसरा कंट्री जो है डेनमार्क, मास्ट्रिच संधि और साक्षी यूरोपीय मुद्रा, इसको अपनाने से इन्होंने अस्वीकार कर दिया। कारण विभिन्न हो सकते हैं। इस प्रकार यूरोपियन यूनियन का हमने एक गहन अध्ययन कर लिया है, संक्षिप्त में ही सही, लेकिन हम इसकी अहमियत को अब समझ चुके हैं। और एक वैकल्पिक सत्ता के रूप में इसे विश्व में अब देखा जाता है। यूरोप के सभी देशों की अपनी अपनी सरकारें हैं, लेकिन इसके अलावा एक और वैकल्पिक सत्ता भी है जो पूरे महाद्वीप को का प्रतिनिधित्व करती है, वह यूरोपीय संघ। उसके बारे में इतना जानने के बाद, समझने के बाद अब हम अगले बिंदु पर आते हैं, जो इस अध्याय का अगला विषय है, और वह है ASEAN. A S E A N, A S E A N short form है Association of South East Asian Nations संगठन, दक्षिण पूर्व एशियाई देशों का संगठन, उसे कहते हैं, उसका संक्षिप्त रूप है A S E A N, ASEAN. ASEAN जो शब्द बना है, जो कि पूरे लंबे शब्दों के ग्रुप से पहले अक्षर को लेकर बना हुआ है, उसे कहते हैं एक्रोनिम। अंग्रेजी में संक्षिप्तीकरण के लिए हर शब्द के पहले अक्षर को लेकर जब कोई सा एक नया शब्द जन्म लेता है तो वह एक्रोनिम कहलाता है। तो यहाँ एशियान जो है वो Association of South East Asian Nations के पहले अक्षर का संक्षिप्त रूप है और एक सिंगल वर्ड उसके लिए दे दिया गया है, वह है एशियान। ऐसे UNESCO, U N E S C O, उसे हम संक्षिप्त में क्या कहते हैं, यूनेस्को, तो वो भी एक्रोनिम है। तो यहाँ एशियान भी एक्रोनिम है। तो अब हम एशियान के बारे में थोड़ा जानने की कोशिश करें। जैसे यूरोपियन यूनियन यूरोप के लिए है, यूरोप की आधारित संस्था है। एशियान जो है वो एशिया, एशियाई देशों की संस्था है और वह भी दक्षिण पूर्वी क्षेत्र के, बल्कि कहना यह होगा, अनुचित नहीं होगा, पूर्वी एशिया के देशों से मिलकर बनी हुई संस्था है। उन्नीस सौ सड़सठ इसका स्थापना वर्ष एक तरीके से, और उद्देश्य वही जो यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी का था, जो बाद में यूरोपियन संघ बना। आर्थिक सहयोग, सामाजिक प्रगति और सांस्कृतिक गतिविधियों में तेजी, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक। इसका जो घोषित उद्देश्य था वो क्षेत्रीय शांति और स्थायित्व, क्योंकि ये जो छोटे-छोटे देश जो दक्षिण पूर्वी एशिया में थे, शीत युद्ध के दौर में ये बहुत उलझ चुके थे। शीत युद्ध के काल में ये बड़े भुक्तभोगी रहे शीत युद्ध के परिणामों के मद्देनज़र। और जब शीत युद्ध अपने चरम पर था, उस दौरान इनके, इन राष्ट्रों के अंदर जो अनुभूति हुई, उसकी परिणति एक तरीके से कहना चाहिए एशियान के उदय के रूप में हुई। उन्नीस सौ पंचानवे में एशियान का पांचवा शिखर सम्मेलन होता है। स्थापना होती है उन्नीस सौ सड़सठ। पृष्ठभूमि में शीत युद्ध के समय की दिक्कतें कारण या पृष्ठभूमि के रूप में, और भारत भी इस दक्षिण पूर्वी एशियाई संघ का एक पूर्ण वार्ताकार भागीदार के रूप में स्वीकार कर लिया जाता है। अब पूर्ण वार्ताकार भागीदार मतलब क्या? इसका अर्थ यह है कि वो अपने सुझाव रख सकता है, गुत्थियों को सुलझाने में मदद कर सकता है, लेकिन उसमें स्वयं में हिस्सेदार नहीं होगा वहाँ की जो भी गतिविधियाँ हैं उसमें। भारत को एक बहुत अहम भूमिका निभाने का ये बड़ा अच्छा मौका मिला और भारत ने सहर्ष इस प्रस्ताव को स्वीकार किया और एशियान के देशों ने भी माना कि उनकी अपनी जो समस्याएँ हैं जिसके लिए एशियान की स्थापना हुई है, उसमें भारत का योगदान अमूल्य हो सकता है और इसीलिए उन्होंने भारत को आमंत्रित किया, जिसे भारत ने स्वीकार किया उन्नीस सौ पंचानवे के पाँचवें शिखर सम्मेलन में। रही संस्थापक राष्ट्रों की बात, जैसा सो जैसा हमने यूरोपियन यूनियन के संस्थापक राष्ट्रों के बारे में जाना छः, ऐसे यहाँ पर इसके संस्थापक राष्ट्र दस थे। और नक्शे में आप देखिए तो Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand और उसके बाद फिर 2000 तक इन देशों के अलावा ब्रुनई, कंबोडिया, लाओस, म्यांमार और वियतनाम। कंबोडिया को पूर्व में कंपूचिया कहा जाता था और म्यांमार वर्तमान में, बल्कि कहना उचित होगा, कंबोडिया पहले था, अब वो कंपूचिया है और म्यांमार पूर्व में बर्मा था, अब वो म्यांमार है। पूर्व के बर्मा को है म्यांमार। तो इस प्रकार ये दस राष्ट्र इसके सदस्य हैं। और आप देखेंगे कि ये सभी राष्ट्र दक्षिण पूर्वी एशिया, बल्कि पूर्वी एशिया की ओर के ज़्यादा देश हैं। इनकी संस्कृति भी एक तरीके से कुछ समानताओं को लिए हुए दिखाई देती है। इन दस राष्ट्रों के अलावा भारत जैसे पूर्ण वार्ताकार देश के रूप में कुछ अन्य देश भी इसमें सदस्य बनाए गए हैं। उनकी संख्या है आठ, जिसमें ऑस्ट्रेलिया भी है, अमेरिका भी है। इसके अलावा चीन, जापान, न्यूजीलैंड, रूस, दक्षिण कोरिया, ये सदस्य राष्ट्र वार्ताकार के रूप में इसमें शामिल हैं। कुल मिलाकर इनकी संख्या हो जाती है अट्ठारह, दस और आठ अट्ठारह। लेकिन जो संस्था है वो मूल रूप से आठ देशों के लिए है। अब हम आते हैं अगले बिंदु पर, और वह है कि इनकी बैठकें कब होती हैं, क्या प्रावधान होता है, किस रूप में संस्था चलती है, अर्थात संस्थागत ढांचा। एशियान के सदस्य राज्याध्यक्षों की बैठक प्रतिवर्ष होती है। मुख्यालय जकार्ता है। जकार्ता मुख्यालय, इंडोनेशिया का कैपिटल है जकार्ता। और जकार्ता की स्पेलिंग पर ध्यान दें, डी से शुरू होता है, जबकि उच्चारण जे से शुरू होता है। जकार्ता यहाँ इसका मुख्यालय है। आसियान भी यूरोपियन यूनियन की ही तरह समिति आधारित संस्था है। समितियों के माध्यम से काम करती है और इसकी नौ स्थायी और आठ अस्थायी समितियाँ हैं। ये अस्थायी समितियाँ किसी मुद्दों को लेकर बनाई जाती हैं और जब वे मुद्दे, मुद्दों के उद्देश्य पूर्ण हो जाते हैं तो भंग कर दी जाती है और ज़रूरत पड़ने पर कोई सी नई अस्थायी समिति बनाई जा सकती है। वर्तमान में इसकी आठ अस्थायी समितियाँ हैं। आसियान देशों के जो एजेंडा है, उनके बीच का जो मुख्य मुद्दे मुद्दे हैं, वे संख्या को लेकर, जनसंख्या विस्फोट, निर्धनता, आर्थिक शोषण और असुरक्षा, ये इनके मुख्य मुद्दे हैं। इसके अलावा कुछ और भी हैं, पर जो ऐसी समस्याएँ जो जिनसे ये संबंधित आठों देश ग्रसित हैं और इन, इसके अंदर उनकी समस्याएँ निहित हैं, अन्य समस्याएँ, वे हैं जनसंख्या विस्फोट, population explosion, poverty, economic exploitation. ये एक्सप्लॉयटेशन की तरफ की बात यदि हो रही है तो इनका इशारा उन राष्ट्रों की ओर है जो इनके आर्थिक संसाधनों का उपयोग पूर्व में वर्ष दर वर्ष, दशक दर दशक करते आए और गैर वाजिब मूल्यों पर, तो वो शोषण। और अंतिम है असुरक्षा। ये सब देश छोटे-छोटे हैं, सैनिक दृष्टि से उतने सक्षम भी नहीं हैं क्योंकि आर्थिक दृष्टि से बड़े गरीब हैं, निर्धन हैं, और इसलिए उनके पास वो क्षमता भी नहीं है कि वो बराबरी की टक्कर ले सकें अपने पड़ोसी राष्ट्रों से, जिसमें जापान है, रूस है, चीन है और देखा जाए तो भारत भी है। तो इसलिए सतत रूप से ये देश असुरक्षा की भावना से ग्रसित रहते हैं और यही तीन चार मुद्दे इनकी बैठकों का हिस्सा होते हैं। आसियान की बात करें तो जिस प्रकार यूरोपियन यूनियन का अपना झंडा है, अपना गान है, अपनी मुद्रा है, आसियान के देश उतना आगे नहीं बढ़ पाए हैं कि वो अपने झंडे, मुद्रा आदि को लेके चलें। उसके बदले इनके, इनका एक प्रतीक चिन्ह है, एक लोगो है। वो लोगो में मूलतः आप देखेंगे लोगों को तो वो धान का एक आकार दिखाई देता है, धान के रूप में एक कटोरे जैसा। इन्हें हम धान की बालियाँ कहते हैं और जैसा मैंने कहा सदस्य संख्या के बराबर की संख्या में धान की बालियाँ हैं, तो चूंकि इसके सदस्य संख्या 10 है, संस्थापक सदस्य संख्या 10 है, इसलिए धान की बालियाँ इन 10 देशों की ओर इशारा करती हैं जो आपस में मित्रता और एकता के धागे में पिरोई हुई हैं, बंधी हुई हैं।
वृत्त यही जो है वो आसियान का प्रतीक है और आसियान के झंडे का भी एक हिस्सा है। अब हम आते हैं आसियान के उद्देश्यों पर। मुख्य मुद्दे तो वही हैं जिसका मैंने ज़िक्र किया, जनसंख्या विस्फोट, निर्धनता, आर्थिक शोषण, असुरक्षा। लेकिन उद्देश्यों की बात करें तो पहला उद्देश्य है आर्थिक, सांस्कृतिक और सामाजिक विकास। अर्थात इनका इस बात पर विश्वास है कि इन मुद्दों पर विकास तभी हो सकता है जब हम देश एकजुट हों। अकेला चना जिसे बोलते हैं ना, भार नहीं फोड़ता। तो उसी प्रकार ये इस बात से वाकिफ हैं ये राष्ट्र देश, सदस्य देश, कि हमें एकजुट होना पड़ेगा अपने को मजबूत करने के लिए आर्थिक दृष्टि से, सामाजिक दृष्टि से और सांस्कृतिक दृष्टि से भी। यहाँ यूरोपीय संघ की तुलना में आप पाएँगे कि एशियान देशों के उद्देश्यों और उनकी कार्यशैली में सांस्कृतिक बिंदु पर कुछ ज़्यादा ही जोर है और उसका कारण है। यदि आप इन सदस्य राष्ट्रों की, एशियान के सदस्य राष्ट्रों की इतिहास की ओर जाएँ और इनकी संस्कृति पर थोड़ा सा ध्यान दें तो आप पाएँगे कि इन सब की संस्कृति लगभग लगभग एक समान है। विभिन्न देशों के रहते हुए भी संस्कृति के मामले में वे पहले से ही एक हैं और इसीलिए एकता को बढ़ावा देने वाली बात ज़्यादा है। दूसरा मुद्दा, दूसरा उद्देश्य क्षेत्रीय शांति और सुरक्षा स्थापित करना, जिसका ज़िक्र मैं पूर्व में कर चुका हूँ कि आखिर ये सुरक्षा की बात इनके लिए क्यों इतनी मायने रखती है, क्यों इतनी अहम है। तीसरा उद्देश्य इनका है एशियान का, इनके बीच में दक्षिण पूर्व एशियाई देशों जो इसके सदस्य हैं उनके बीच में परस्पर सहायता और सहयोग कायम करना, खासकर ऐसे हितों के मामले में जो सबके लिए समान हो, उसमें साझा करने की का प्रयास करना। चौथा, अपने लोगों को प्रशिक्षण देना, शोध जैसी सुविधाएँ देना और ज़रूरत पड़ने पर इस पर परस्पर सहयोग लेना, सहायता देना। अर्थात सहयोग पर सतत रूप से जोर है। ये सदस्य राष्ट्र इस बात के प्रति पूर्ण रूपेण वाकिफ हैं कि हमें एक दूसरे पर निर्भर होना पड़ेगा यदि हमें अपना विकास करना हो, चाहे तकनीकी विकास, चाहे आर्थिक विकास या सामाजिक विकास। इसीलिए यहाँ प्रशिक्षण और शोध की बात हो रही है, जिसमें सहयोग अत्यधिक महत्वपूर्ण है। पांचवा उद्देश्य है दक्षिण पूर्वी एशियाई अध्ययन को प्रोत्साहन देना।
अर्थात इन देशों के इतिहास पर काम करते हुए इन देशों के इतिहास को सामने लाना, इनके भूत को सामने लाना, क्योंकि गुलामी की दास्तान में, लंबे गुलामी के काल में इनका जो इतिहास है वो एक तरीके से लुप्त प्राय हो गया था, तो उसे सामने लाने का प्रयास करना। छठवां, कृषि, व्यापार और उद्योग के क्षेत्र में विकास। अर्थात कुल मिलाकर कहने का तात्पर्य कि आर्थिक व्यवस्था में सहयोग बहुत महत्वपूर्ण उद्देश्य माना गया। सातवां, समान उद्देश्य और समान लक्ष्यों वाले दूसरे दूसरे क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के साथ सहयोग कायम करना। किनके साथ? अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठन, अन्य क्षेत्रीय संगठन जिनके उद्देश्य समान हो। क्या इनका उद्देश्य सीटो और नाटो और वार्सा पैक्ट के उद्देश्य के समान है? नहीं, लेकिन इनका उद्देश्य निश्चित रूप से संयुक्त राष्ट्र संघ की कुछ संस्थाओं से मिलान खाता है, जिसमें यूनेस्को की बात की जा सकती है, जिसमें डब्ल्यू एच ओ की बात की जा सकती है, जिसमें हम डब्ल्यू टी ओ की बात कर सकते हैं या वर्ल्ड लेबर ऑर्गेनाइजेशन की बात कर सकते हैं, आदि आदि। उनके साथ सहयोग करना, आइडेंटिफाई करना ऐसी संस्थाओं को जिनके विचार इनके साथ मिलते हों और उनके साथ सहयोग करना, लाभप्रद सहयोग करना। इस प्रकार इन उद्देश्यों के मातहत आसियान विजन डॉक्यूमेंट 2020 सामने आया। ASEAN vision document 2020, what did it cover? कौन-कौन से मुद्दों को लेकर इसमें जोर दिया गया और एक तरीके से सभी राज्याध्यक्षों ने, सदस्य राष्ट्राध्यक्षों ने इस पर एक तरीके से अपना प्रभाव पूरी तरह से डालने का प्रयास किया। पहला, अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में आसियान की बहुमुखी भूमिका को प्रमुखता देना, अर्थात इंटरनेशनल जो फोरम है, अंतर्राष्ट्रीय मंच जो है, जो भी, चाहे वो संयुक्त राष्ट्र संघ हो, चाहे जी ट्वेंटी हो, चाहे किसी भी तरह की क्षेत्रीय संस्थाएँ हों, इसमें भी आसियान के बहुमुखी प्रभाव को, उसकी भूमिका को सामने लाना, उसको प्रमुखता से दिखाना। दूसरा, हनोई कार्य योजना। Hanoi is the name of a city.
वहाँ एक वर्क प्लान तैयार किया गया। उस वर्क प्लान के तहत क्षेत्रीय आर्थिक एकीकरण, इकोनॉमिक यूनिफिकेशन, व्यापार उदारीकरण अर्थात लिबरलाइजेशन व वित्तीय सहयोग, फाइनेंशियल कोऑपरेशन, इस पर वृद्धि हो, इसके लिए उपाय किए जाएँ। इन क्षेत्रों में खासकर, इन मामलों में खासकर कैसे हम व्यापार को बढ़ाएँ, लिबरल करें, उदार करें। और उदार का अर्थ क्या होता है? उदार का अर्थ होता है एक दूसरे देश की सीमाएँ, उनके प्रभाव को कम करें, माल और लोगों की आवाजाही को और सुगम बनाएँ, इसे हम उदारीकरण कहते हैं। और साथ ही साथ वित्तीय सहयोग, अर्थात जो जरूरतमंद देश हैं, सदस्य देश, उन्हें आर्थिक सहायता दी जाए उचित ब्याज दरों पर। तीसरा, 2020 तक आसियान समूह ने मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाने की राह में महत्वपूर्ण समझौते पर हस्ताक्षर किए। इसे कॉन्कॉर्ड समझौता दो का नाम दिया गया। कॉन्कॉर्ड समझौता दो, एग्रीमेंट नंबर टू। ये इसके तहत मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाना था और ऐसे प्लेसेस आइडेंटिफाई करने थे जहां पर पूरी तरह से आ, कर बंधन से छुटकारा दे दिया जाए और व्यापार का जो आवागमन है वो पूरी तरह मुक्त रहे किसी अन्य दबाव से। चौथा, आसियान समूह के अंतर्गत ही, उसके अंतर्गत ही एक आसियान सुरक्षा समुदाय हो, एक आसियान आर्थिक समुदाय और एक सामाजिक और सांस्कृतिक समुदाय की कल्पना की गई। आप देख रहे होंगे कि बारंबार इन्हीं तीन मुद्दों पर आसियान जोर दे रहा है: आर्थिक विकास, सामाजिक एकता और सांस्कृतिक अर्थात परंपराओं में सहयोग। इस पर इसका लगातार जोर रहा है। पांचवा, क्षेत्र के भीतर होने वाले विवाद, इन संबंधित सदस्य राष्ट्रों के बीच में यदि किसी तरह के विवाद हों, जो स्वाभाविक है, तो ऐसे विवादों का शांतिपूर्ण समाधान और आपसी सहयोग की संकल्पना, आपसी सहयोग पर जोर दिया गया। अंतिम जो डॉक्यूमेंट, विजन डॉक्यूमेंट का बिंदु था, वह था आतंकवाद से निपटने के लिए प्रयास करना और इस प्रयास की दिशा में एक साझा घोषणा पत्र जारी किया। साझा घोषणा पत्र मतलब सभी सदस्य राष्ट्रों की सहमति से कुछ बिंदुओं को लेकर कुछ अनाउंसमेंट्स किए गए जिस पे सभी राष्ट्र सहमत थे, उसे साझा घोषणा पत्र कहा गया। और इसका मुख्य मुद्दा था आतंकवाद, क्योंकि दक्षिण पूर्वी एशिया के देशों में और जिसमें भारत भी एक तरीके से शामिल है, यहाँ आतंकवाद काफ़ी गहरी पैठ बना चुका है अब भी। भारत की यदि हम बात करें तो वह भी आतंकवाद की समस्या से जूझ रहा है, बल्कि कुछ ज़्यादा ही अब आतंकवादी गतिविधियाँ बढ़ गई हैं। किसी ने ठीक ही कहा है कि भारत एशियान का पश्चिमी पंख है और जापान और दक्षिण कोरिया पूर्वी पंख। आप यदि नक्शे में देखें गौर से तो आप देखेंगे कि एशियान के जो सदस्य राष्ट्र हैं, वो मानो किसी चिड़िया का शरीर है। शरीर माइनस पंख। लंबाकार दिखाई देते हैं। नीचे ऑस्ट्रेलिया तक समझ लीजिए उसकी पूंछ जाती है। जबकि ऑस्ट्रेलिया सदस्य राष्ट्र नहीं है, वो वार्ताकार के रूप में, सलाहकार के रूप में अपनी भूमिका निभाता है। और इसके शरीर के दाएँ और बाएँ ओर कुछ बड़े महत्वपूर्ण राष्ट्र हैं जिनका मैंने ज़िक्र किया। तो एक ओर जहाँ पश्चिमी पंख भारत को माना गया है, वहीं जापान और दक्षिण कोरिया, जो बहुत उभरती हुई आर्थिक ताकत है, वो उसको पूर्व का पंख की संज्ञा दी गई है। आसियान रूपी जंबो जेट को यदि उड़ना है, जंबो जेट इसलिए क्योंकि बहुत विशाल संख्या है देशों की, आठ हैं यद्यपि, पर अपने तरीके से निर्धनता के मामले में और सुरक्षा के मामले में और अन्य मुद्दों को लेकर बहुत बड़ी समस्याओं से, जंबो समस्याओं के दौर से गुजर रहे हैं। तो इस जंबो जेट को यदि उड़ना है तो उनको दो पंखों की मदद बहुत ज़रूरी है, उनके सहयोग की बहुत ज़रूरत है। और भारत अपने भूमिका यहाँ पर बड़े सक्षम रूप से निभा रहा है। एशियान और जो दूसरे संगठन हैं, उनके बीच आपस में विभिन्न तरह का सहयोग बढ़ाने का लगातार प्रयास हो रहा है। सदस्यता भी धीरे धीरे बढ़ रही है। भारत और चीन ने भी आसियान सदस्यों के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका समय समय पर निभाई है। जैसा मैंने बताया, रूस, चीन, जापान, कोरिया और भारत, इनसे घिरा हुआ आसियान देशों का क्षेत्र है। और लगभग सभी देश आसियान देशों की मदद को तत्पर हैं। हाँ, इसके पीछे, इस तत्परता और मदद के पीछे कुछ अन्य कारण भी हैं, जिनमें सामरिक कारण और कहना चाहिए बल्कि व्यापारिक कारण बहुत महत्वपूर्ण है। भारत के साथ ही कुछ अन्य जो महत्वपूर्ण देश हैं वो भी इसकी बैठक में भाग लेते हैं, जिसका जिक्र मैंने बताया आपको, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका देश भी इसके सदस्य बने हुए हैं। परंतु आसियान सदस्य राष्ट्रों के बीच दुर्भाग्य से कुछ कारणों से आपसी विवाद, आपसी झगड़े हैं और उसकी जो जड़ है वो इतिहास में है।
ऐतिहासिक दृष्टि से। और इसलिए ज़रूरी है कि ये जो विवाद के मुद्दे हैं, इसे आपसी सहयोग से निपटाया जाए, आपसी सहयोग से इसको कम किया जाए और साथ ही आसियान के सदस्य राष्ट्रों के बीच में जो इतना ज़्यादा अंतर है, उसको भी कम किया जाए। क्योंकि आर्थिक विषमता किसी भी तरह के सहयोग के बीच में आड़े आती है। इसी का परिणाम है कि एक और सिंगापुर आप पाएँगे विश्व के सर्वश्रेष्ठ देशों में गिना जाने लगा है और उसकी प्रगति जिस तीव्रता से हुई है, उसके खिलाफ यदि हम मलेशिया और इंडोनेशिया की बात करें तो वे जस के तस वहीं रह गए हैं। तो आर्थिक एकीकरण की जो बात, जो इनका लक्ष्य है, उसके राह में ये विषमता, आर्थिक विषमता आड़े आ रही है। इसके अलावा ये जो क्षेत्र है, चूँकि निर्धन देशों का क्षेत्र है, चूँकि सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण क्षेत्र है, इसलिए जो शक्तिशाली राष्ट्र हैं, जो मज़बूत देश हैं, बड़े राष्ट्र हैं, महाशक्तियाँ हैं, इनकी नज़र हमेशा यहाँ रहती है। और किसी न किसी तरीके से साम दाम दंड भेद से ये इन राष्ट्रों के द्वीपों को हथियाने का प्रयास करते रहते हैं, यहाँ पर अपना बेस बनाने का प्रयास करते रहते हैं, सैन्य बेस बनाने का, और इसको लेकर भी सदस्य राष्ट्रों के बीच में जब तब विवाद होते रहता है। बड़े राष्ट्रों का हस्तक्षेप, राजनीतिक सैन्य सहयोग और इनकी अपनी राजनीतिक विभिन्नताएँ, आर्थिक विषमता के अलावा भी ऐसे कारण ये हैं जो एशियान को यूरोपियन यूनियन जैसा मज़बूत बनाने के रास्ते में बाधा बन रहे हैं। लेकिन फिर भी विषमताएँ तो अपनी जगह हैं, अंतर्विरोध भी अपनी जगह हैं, लेकिन यदि चाहें तो समाधान निकल सकता है। दक्षिण पूर्वी एशिया के देशों ने इसका समाधान धीरे ही सहित, लेकिन सतत रूप से निकाला है और इसमें काफ़ी कुछ सफल भी हुए हैं। यूरोपियन यूनियन, यूरोपीय संघ और आसियान। दूसरी संस्था भी जो एक वैकल्पिक संस्था के रूप में है, वैकल्पिक सत्ता के रूप में है, उसका भी हमने अध्ययन किया। और कमोबेश अब हम स्थिति में हैं कि यूरोपियन संघ और एशियान की तुलना करके हम अब समझ सकते हैं कि एशियान किन क्षेत्रों में मज़बूत है, इसके उद्देश्य किस प्रकार यूरोपीय संघ से भिन्न हैं और क्यों ये यूरोपीय संघ की तुलना में कमज़ोर है और इसके लिए क्या-क्या आवश्यकताएँ हैं। ये समझने के बाद अब हम थोड़ा जाने भारत का एशियान से क्या संबंध रहा है। मैंने पूर्व में ज़िक्र किया कि भारत इसका पूर्ण वार्ताकार सदस्य है और सतत रूप से उसने एशियान सदस्यों को विभिन्न रूप से मदद भी की है समय समय पर, और इस बात को एशियान के सदस्य राष्ट्र मानते हैं। लेकिन भारत के लिए एशियान इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत के पड़ोसी क्षेत्र हैं और भारत की संस्कृति का प्रभाव और उन देशों की संस्कृति का प्रभाव भी भारत पर है। यदि भारत की निकटता की हम बात करें तो मन से, दिल से और सांस्कृतिक दृष्टि से भारत एशियान सदस्य राष्ट्रों के काफ़ी निकट है। लेकिन हाँ, आर्थिक मामलों में भारत की निकटता यूरोपीय संघ से काफ़ी है, क्योंकि यूरोपीय संघ जो है वो मूल रूप से आर्थिक मुद्दों पर, तकनीकी मुद्दों पर बहुत ज़्यादा प्रभावशाली। जैसा मैंने शुरू में बताया एशियान के संबंध में कि भारत के पारंपरिक संबंध एशियान सदस्यों के साथ रहे हैं, ऐतिहासिक संबंध रहे हैं, प्रगाढ़ रहे हैं। और इतिहास की ओर यदि झांकें तो अंगकोर वाट, जो विश्व का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर माना जाता है, वो कंपूचिया में स्थित है। तो हिंदू सभ्यता का वहाँ काफ़ी प्रभाव। लेकिन दुर्भाग्य से शीत युद्ध की व्यवस्थाओं के कारण भारत अपने उन संबंधों को, ऐतिहासिक संबंधों को विकसित नहीं कर पाया, क्योंकि शीत युद्ध की जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ थी उसके कारण दक्षिण पूर्वी एशिया के देश सामरिक महत्ता के मद्देनज़र काफ़ी तितर-बितर हो चुके थे। कुछ देश सोवियत खेमे में थे तो कुछ देश अमेरिकन खेमे में थे, और ये दोनों महाशक्तियाँ इन छोटे-छोटे राष्ट्रों के द्वीपों को अपने सैन्य बेस के रूप में इस्तेमाल करने के लिए बार-बार दबाव बनाती थी और सभी तरीके से प्रयास करती थी इन पर अपना दबदबा बनाए रखने का। उसी का उदाहरण है वियतनाम का युद्ध, जो बड़ा लंबा चला। और आपको मालूम होने चाहिए और पूरे गर्व के साथ आपको महसूस करना चाहिए कि वियतनाम एकमात्र ऐसा देश निकला जिसने अमेरिका को युद्ध में पटखनी दी, जिसने अमेरिका को युद्ध में पराजित किया। एक बहुत छोटा देश, वह भी एक एशियाई देश, पहली बार किसी पश्चिमी ताकत को, और वो भी सबसे बड़ी महाशक्ति को पराजित करता है।
हद तो तब हो गई जब अमेरिका चुपचाप पराजय की को घोषित किए बिना चुपचाप वियतनाम से निकल जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि शीत युद्ध के काल की कॉम्प्लेक्सिटीज के कारण भारत अपने संबंध इनके साथ उस दौरान उस स्तर पर नहीं रख पाया जिस स्तर पर वह रखना चाहता था या रखना चाहिए था। लेकिन स्थितियाँ बदलती हैं सोवियत संघ के विघटन के बाद। जब साम्यवादी विचारधारा बनाम पूंजीवादी विचारधारा का झगड़े का तनाव कम होता है। उन्नीस सौ इक्यानवे में शीत युद्ध समाप्त होता है और उन्नीस सौ बयानबे आते ही भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव पूर्व की ओर देखो की विदेश नीति के तहत इन राष्ट्रों का दौरा करते हैं, इस क्षेत्र का दौरा करते हैं और भारत एशियान का वार्ताकार सदस्य बन जाता है। 2002 में भारत और एशियान के देशों के बीच में वार्षिक शिखर सम्मेलनों की शुरुआत होती है। अर्थात सभी एशियान सदस्य मानते हैं कि भारत में वो कुबत है कि वो एशियान के सदस्य राष्ट्रों के विकास में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सके और इसीलिए ये तय किया गया कि प्रतिवर्ष शिखर वार्ता होगी। 2009 में भारत और आसियान के बीच मुक्त व्यापार समझौता होता है, अर्थात फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर होते हैं। और मैं पूर्व में बारंबार बता चुका हूँ कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट क्या है। बहुत ही महत्वपूर्ण, व्यापारिक दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण संधि मानी जाती है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। 2012 में द्विपक्षीय व्यापार जो 80 बिलियन डॉलर के करीब था, वो 2015 में बढ़ के 100 बिलियन पार करता है और उसके बाद अब 150 बिलियन की सीमा को छू लिया है। दोनों के बीच, एशियान और भारत के बीच के जो संबंध थे, इनके अच्छे संबंधों की शुरुआत की यदि हम बात करें तो 20 दिसंबर 2012 को जो दिल्ली में शिखर सम्मेलन हुआ, जिसमें दसों एशियान सदस्यों के शीर्ष नेताओं ने भाग लिया, वहाँ से हम देखते हैं नए मील का पत्थर। ये जो शिखर सम्मेलन था जो दिल्ली में हुआ 2012 में, इसकी मुख्य थीम थी शांति तथा सहभागी संपन्नता में भागीदारी, पार्टिसिपेशन। पार्टिसिपेशन ज़्यादा अहम माना गया। कितना पार्टिसिपेशन ये बात दूसरी थी। आसियान के साथ भारत इसके सहयोगी उपक्रम में सुरक्षा के लिए अब बात करने को तत्पर हुआ। क्षेत्रीय मंच पर सुरक्षा की बात को लेकर हमेशा अग्रसर रहा, सहभागी रहा और पिछले 20 वर्षों में देखा जा रहा है कि हम विभिन्न खेलों, बहुआयामी सहयोग की ओर लगातार अग्रसर हो रहे हैं और इसमें काफ़ी कुछ सफलता भी मिली है। यदि हम आज की बात करें तो इस बहुआयामी साझेदारी में पूर्व की ओर देखो कि जो हमने नीति अपनाई उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में, जिसकी शुरुआत तत्कालीन प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव ने की थी, और वित्त मंत्री के नाते डॉक्टर मनमोहन सिंह, उनके वित्त मंत्री के नाते डॉक्टर मनमोहन सिंह ने जो आर्थिक गति एशियान देशों के साथ व्यापारिक संबंधों को दी थी, जिसके तहत मुक्त व्यापार आदि समझौते हुए, इसका परिणाम यह है कि आज हम लोगों के हमारे संबंध एशियान देशों के साथ बड़े अच्छे हैं और हम अपनी इस पूर्व की ओर देखो की नीति को एक सफल नीति मान सकते हैं। यूरोपियन यूनियन, एशियान, भारत और एशियान, आखिर भारत और यूरोपीय संघ क्यों नहीं? भारत और एशियान इसलिए क्योंकि एशियान के देश भारत के पड़ोसी हैं, बहुत निकट हैं, हमारी सीमाओं पर हैं, इसलिए भारत के इनके संबंध काफ़ी मायने रखते हैं।